का स्वागत है आपके अपने YouTube channel student study two four seven पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं कि आप अपने एटीएम में पिन जनरेट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो देखने से के लिए आप हमारे साथ अंत तक बने रहिए कि आप कैसे अपने एटीएम कार्ड में पिन जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले अपने को एटीएम का फुल फॉर्म पता होना चाहिए कि एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। तो दोस्तों, एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन, जिसको अपन हिंदी में बोल सकते हैं स्वचालित टेलर मशीन। दोस्तों, अब अपन देखते हैं कि अपन कितने तरीके से अपने एटीएम में पिन जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपने एटीएम में पिन जनरेट करने के लिए अपने पास पाँच तरीके हैं। तो अपन देखते हैं दोस्तों, सबसे पहला तरीका अपने पास अपने एटीएम कार्ड के द्वारा पिन जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, दूसरा तरीका है कि अपन अपने मोबाइल से अपने एटीएम के पिन जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, तीसरा अपन देखते हैं कि स्वाइप मशीन से, जो कि दोस्तों स्वाइप मशीन आप किसी भी दुकान वगैरह में जाते होंगे तो जिसके ऊपर आप एटीएम कार्ड स्वाइप करते हैं वही अपनी स्वाइप मशीन होती है, आप उससे भी अपना पिन जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, चौथा तरीका है कि आप योनो एसबीआई ऐप से, सॉरी दोस्तों वो थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, योनो एसबीआई ऐप से कर सकते हैं। और दोस्तों, पांचवा तरीका है कि आप इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम आपको आज इन सभी तरीकों के बारे में बताएँगे कि आप इनसे एटीएम में पिन जनरेट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो भी तरीका आपको अच्छा लगे वो आप हमें वीडियो के अंत में बताइएगा ज़रूर कि हमें ये तरीका आपका बहुत अच्छा लगा। दोस्तों, हमने हर चीज़ को बिल्कुल सरलता से समझाने की कोशिश की है, तो आप वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए कि आप किस किस प्रकार से अपने एटीएम में पिन जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला आपके पास आता है मोबाइल से पिन जनरेट कैसे करें। तो दोस्तों, मोबाइल से पिन जनरेट करने के लिए अब आप सोच रहे होंगे कि कैसे करें। तो सबसे पहले आपके अकाउंट में एक मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। दोस्तों, उसके बाद आपको देखना है कि आपके मोबाइल जो नंबर रजिस्टर्ड है उसमें आपने कौन सा रिचार्ज करवाया। जैसे कि आपने अनलिमिटेड का रिचार्ज कराया है one double nine, three double nine, five triple five, five double nine का। तो दोस्तों, आपको दस या फिर बीस रुपये का एक छोटा टॉक टाइम रिचार्ज करवाना पड़ेगा। दोस्तों, वो क्यों? दोस्तों, आपको पता है कि अपन को एटीएम में कोई भी एसएमएस भेजने के लिए अपना एसएमएस चार्ज लगता है डेढ़ रुपये का। ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए अपन अनलिमिटेड के पैक से तो हो नहीं सकता, तो उसके लिए अपने को एक छोटा दस या फिर बीस रुपये का रिचार्ज करवा लेना है। उसके बाद आप देखते हैं दोस्तों, आपको एक नंबर है फाइव सिक्स सेवन सिक्स और सेवन सिक्स, इसके ऊपर आपको पिन लिखकर स्पेस देना है।
फिर ATM कार्ड के लास्ट चार डिजिट लिखने हैं, फिर स्पेस देना है, फिर अकाउंट नंबर के चार लास्ट डिजिट लिखना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको किस वे में लिखना है पिन, और ये फोर टाइम सी का मतलब है कि ये आपका कार्ड नंबर है, फोर टाइम ए का मतलब है कि ये आपका अकाउंट नंबर है। और फिर आपको मैसेज सेंड कर देना है दोस्तों। मैसेज सेंड करने के बाद दोस्तों आपके पास एक ओटीपी आएगा जो कि आपके लिए ट्वेंटी फोर आवर के लिए वैलिड रहता है। दोस्तों फिर आपको ATM में जाना है और ATM मशीन में आपको अपना ATM लगाना है। और फिर दोस्तों ये जहाँ पे पिन जनरेट का जो आपको ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करके अपना नया पिन जनरेट कर लेना है। तो दोस्तों ये तो था आपके पास एक तरीका कि आप मोबाइल के द्वारा पिन जनरेट कैसे कर सकते हैं। अब दोस्तों अपने पास दूसरा तरीका आता है कि अपन ATM से पिन जनरेट कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों ATM से पिन जनरेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने नज़दीकी ATM मशीन पे जाना है। ATM मशीन पे जाने के बाद दोस्तों आपको ये स्टेप फॉलो करने हैं जो हमने आपको बताए हैं। तो सबसे पहले आप एसबीआई के ATM मशीन पर जाइए, उस सबसे पहले ATM कार्ड स्वाइप करें और स्क्रीन पर दिए गए ऑप्शन में से ATM pin जनरेट को सेलेक्ट करें। जैसे कि दोस्तों आपको ये हमने दिखाया भी है कि आपको जनरेट ATM pin पर क्लिक करना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपसे आपका अकाउंट नंबर पूछा जाएगा, वो आपको सही सही अपना अकाउंट नंबर फिल कर देना है। उसके बाद आपसे आपका R T N registered telephone number या रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पूछा जाएगा दोस्तों, आपको वो एंटर कर देना है। दोस्तों उसके बाद अगले स्क्रीन में आपसे ओटीपी भेजने के लिए बोला जाएगा जो कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। दोस्तों उस पर आप कंफर्म करके क्लिक कीजिए। क्लिक करने के थोड़े समय बाद आपको मोबाइल में ओटीपी प्राप्त होगा, वही टेम्परेरी आपका पिन होगा जो कि आपका दो दिन के लिए मान्य है। अब आपको फिर से अपना ATM कार्ड स्वाइप करना है और फिर स्क्रीन पर दिखाए गए बैंकिंग ऑप्शन पर क्लिक करना है दोस्तों। आपको किस पर? बैंकिंग ऑप्शन पर। ठीक है दोस्तों, फिर अगले स्क्रीन से किसी भी एक भाषा का चुनाव करें। जैसे दोस्तों आपके पास दो लैंग्वेज आएंगी, एक तो हिंदी आएगी। अब दोस्तों आपको हिंदी आती है तो आप हिंदी में कीजिए, और दूसरा आपके सामने इंग्लिश आएगी। तो दोस्तों अगर आपको इंग्लिश ज़्यादा बेटर आती है तो आप इंग्लिश का चुनाव कीजिए। जो भी लैंग्वेज आपको ज़्यादा बेटर आती है आप उसका चुनाव कीजिए दोस्तों। फिर अगले स्क्रीन में एक भाषा का चुनाव करें और ATM कीबोर्ड से किसी भी दो डिजिट को आप एंटर करें। जैसे कि दोस्तों आपकी इच्छा है कि आप वन से लेकर के हंड्रेड के बीच के कोई भी आप दो डिजिट एंटर कर सकते हैं। दोस्तों जो आपको अच्छा लगे आप वो एंटर कीजिए और फिर स्क्रीन पर दिख रहे यस के बटन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपसे आपका पिन मांगा जाएगा और यहाँ पे आपको वही ओटीपी देना है जो कि अभी कुछ समय पहले आपके आरटीएन पर आया था, यानी कि रजिस्टर्ड टेलीफोन नंबर पर। दोस्तों जो आपका ओटीपी आया था वो आपको यहाँ पे पिन की जगह देना है। उसके बाद नेक्स्ट स्क्रीन पर आपको कुछ ऑप्शन दिखेंगे, उसमें से पिन चेंज के ऑप्शन पर क्लिक करें और अपना पिन चेंज करें। इस तरह आपका ATM मशीन द्वारा पिन जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप हमें वीडियो में बताइएगा आप, आपको दोनों तरीकों में से कौन सा तरीका अच्छा लगा।
अब दोस्तों तो तीसरा तरीका है कि आप इंटरनेट बैंकिंग के द्वारा अपना ATM pin जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको एसबीआई ऑनलाइन की वेबसाइट को विजिट करना है। उसके बाद आपको इंटरनेट बैंकिंग की डिटेल्स भरनी है, जहाँ पे आपको आपकी प्रोफाइल और प्रोफाइल पासवर्ड फिल करने हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये पासवर्ड फिल करने के लिए बाद आपको मेन मेन्यू में ई सर्विस का ऑप्शन दिखेगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों ये हमने एरो में दिखाया भी है कि आपको यहाँ पे क्लिक करना है। दोस्तों उसके बाद फिर आपको नेक्स्ट स्क्रीन पर ATM कार्ड के ऑप्शन पर जाएं। जैसे कि दोस्तों हमने ये एरो करके बता भी रखा है कि यहाँ पे आपको ATM सर्विस के ऑप्शन पर जाना है। अब स्क्रीन पर आपको न्यू ATM कार्ड एक्टिवेशन दिखाई देगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको अपना नया ATM नंबर दर्ज करना होगा और फिर एक्टिव बटन पर क्लिक करना है। इसके कुछ समय बाद ही आपका ATM कार्ड एक्टिव हो जाएगा। जैसे दोस्तों आपका ATM कार्ड एक्टिव हो जाएगा, फिर अब उसी स्क्रीन पर आप ATM सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए और ATM pin जनरेट पर क्लिक कीजिए। तो दोस्तों यहाँ से भी आपका ATM pin जनरेट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आपके सामने एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपको ओटीपी या फिर आपका जो प्रोफाइल पासवर्ड है वो दोनों में से किसी एक ऑप्शन का चुनाव करने के लिए बोला जाएगा। आप एक का चुनाव कीजिए। अब ऊपर चुने गए ऑप्शन के मुताबिक आपको ओटीपी या अपना प्रोफाइल पासवर्ड दर्ज करना है। ठीक है दोस्तों, प्रोफाइल पासवर्ड या ओटीपी एक चीज़ आप दर्ज कर दीजिए जो भी आपने ऊपर चुना था वो। उसके बाद आपको ATM pin के लिए अपने पसंद के दो अंक दर्ज करने होंगे। जैसे कि अभी मैंने आपको पीछे बताया ही था, वन से लेके हंड्रेड के बीच में आप कुछ भी एंटर कर सकते हैं यहाँ पे। इतना करने के बाद आपको दूसरे दो अंक आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एसएमएस के ज़रिए प्राप्त होंगे। इन दो अंकों को आप इस फील्ड में दर्ज करना है। इतना करते ही आपका नया ATM pin जनरेट हो चुका है। अब इन इस टैब के ज़रिए इंटरनेट बैंकिंग की मदद से ATM pin जनरेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब अपने पास अगला तरीका आता है कि अपन S B I YONO app के द्वारा कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों S B I YONO app के लिए सबसे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आपके अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब आपको S B I YONO app को ओपन करना है, जो कि कुछ इस तरह से आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करना है दोस्तों, जैसे कि ये यहाँ पे जो सर्विस रिक्वेस्ट है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको ATM या डेबिट कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, जो कि ये रहा बॉक्स में, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों इतना करने के बाद आपको सामने आपका प्रोफाइल और प्रोफाइल पासवर्ड का एक पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, जो कि कुछ इस तरह का एक इंटरफेरेंस होगा। इसमें आपका प्रोफाइल पासवर्ड फिल करना है और प्रोफाइल पासवर्ड फिल करने के बाद दोस्तों आपको सबमिट के बटन पर क्लिक करना है। सबमिट के बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सामने कुछ इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको एटीएम कार्ड के एक्टिव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, एक्टिव कार्ड पे। ठीक है दोस्तों, इतना करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में करना है कि यहाँ पे आपको अपने अकाउंट टाइप में अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट करके यहाँ पे आपको आपका कार्ड नंबर एंटर कर देना है, जो भी आपका है कार्ड नंबर वो आप एंटर कर देंगे दोस्तों। फिर आपको नीचे जो नेक्स्ट बटन लिखा रहा है यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इतना करने के बाद आपका एटीएम कार्ड तो चालू हो ही जाएगा। फिर सही दोस्तों आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो वहाँ से आप अपना ATM pin भी जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था S B I YONO app द्वारा पिन जनरेट करना। दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको पांच तरीक़ों से ATM pin जनरेट करने बताए हैं। तो दोस्तों आप हमें वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारे कौन सा तरीका सबसे अच्छा लगा कि जिससे आप पिन जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आज के लिए हम एक अगले वीडियो में लेके आएंगे कि आप एटीएम कार्ड का यूज कैसे करें, यानी कि how to use ATM card. दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि हम ये सब वीडियो क्यों बना रहे हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बता दूं कि आज का टाइम है जो डिजिटल टाइम, डिजिटल टाइमिंग है एक तरीके से, है ना दोस्तों। अब आपके जैसे और मेरे जैसे जो पढ़े लिखे साथी हैं वो तो दोस्तों कर लेते हैं, वो तो कहीं से भी यूट्यूब वगैरह से कुछ भी सर्च करके कर लेते हैं। लेकिन अपन आज भी अपने ग्रामीण परिवेश में अधिकांश किसान भाई और अपने जैसे ही कोई साथी हैं जो दोस्तों जिनको नहीं पता है कि एटीएम में पिन जनरेट कैसे करें, और वो किसी को एटीएम में जो भी आपको मिलता है आप उसको बोल देते हो कि भैया मेरे भी ATM pin जनरेट कर देना, और दोस्तों वहाँ से आपको फ्रॉड का बहुत ज़्यादा खतरा हो जाता है, आपके अकाउंट में फ्रॉड होने लग जाते हैं। दोस्तों आप आए दिन अखबारों में देखते होंगे कि आज एटीएम से पचास हज़ार रुपये लुटे, आज एटीएम से बीस हज़ार रुपये लुटे। तो दोस्तों उस फ्रॉड से बचने के लिए हमने सोचा कि क्यों ना हम अपने दोस्तों के लिए एक छोटा सा वीडियो बनाएं जिसमें हम आपको बताएं कि एटीएम में पिन जनरेट कैसे करें। तो दोस्तों ATM pin के लिए, ATM pin जनरेट करने के लिए हमने आपको वीडियो में बताया आज कैसे करें, और जैसे हमारा अगला वीडियो आएगा दो तीन दिन में तो उसमें हम आपको बताएंगे कि आप एटीएम कार्ड को यूज़ कैसे कर सकते हैं। दोस्तों इससे आपकी दूसरों पर निर्भरता भी ख़त्म हो जाएगी और आपके अकाउंट में फ्रॉड होने का खतरा भी कम से कम रहेगा। तो धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। एक बार प्लीज़ आप सभी अपने दोस्तों को ज़रूर बताइएगा कि आप ये ATM pin वगैरह जनरेट कैसे कर सकते हैं। तो thank you, और एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel student study two four seven पर।